हाँ जी, हमारे पास क्वेश्चन क्या देखा, one mole of element X has zero point four four times the mass of one mole of element Y. One atom of element X has two point nine six times the mass of one atom of twelve carbon. What is the atomic mass of Y? Atomic mass पूछा वाई का, ठीक है। तो जो हमारा मोल्स होता है, जो हमारा मोल्स होता है, नंबर ऑफ मोल्स किसके इक्वल होता है, given mass upon molecular mass, ये होता है फॉर्मूला, ठीक है। तो जो हमारा एन होगा, वेट गिवन मास क्या हो जाएगा, वेट या फिर गिवन मास बोल लो, बात एक ही है, ठीक है। क्या हो जाएगा, मॉलिक्यूलर मास, ठीक है। तो इज इक्वल टू एन, मैंने क्या किया, एन को वन मान लिया, तो जो हमारा मोल हो जाएगा किसके इक्वल हो जाएगा, इधर चला जाएगा तो मॉलिक्यूलर मास के, है ना। मोल किसके इक्वल हो गया, मॉलिक्यूलर मास के, मतलब जितना मोल मास होगा, सॉरी मोल होगा उतना ही हमारा मॉलिक्यूलर मास होगा। तो जो molecular molecular weight of X is equal to हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर फोर, किसका टाइम से था, किसके टाइम था, mass of one mole of element के, mole of mole weight of किसका, वाई का था, क्वेश्चन में गिवन था, ठीक है। हमारा ये क्या हो गया वन, ये क्या हो गया हमारा वन। तो जो हमारा एटॉमिक वेट ऑफ एक्स होगा क्या होगा, two point nine six into atomic weight of carbon, atomic weight of carbon हो जाएगा, ठीक है। हमारा एटॉमिक वेट ऑफ कार्बन कितना है, टू पॉइंट नाइन सिक्स, कार्बन का कितना है वेट, ट्वेल्व। तो यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा, atomic weight of X three five thirty five point five two gram mole, ठीक है। अब यहाँ से हमारा क्या है, एटॉमिक वेट आ गया। तो अब इस एटॉमिक वेट ऑफ एक्स को, जो एटॉमिक वेट, ये हमारा क्या आया, एटॉमिक वेट ऑफ एक्स, जब इस वैल्यू को हम वन में पुट कर देंगे इक्वेशन में, वन में, इक्वेशन वन में पुट करते हैं तो हमारा क्या आ जाएगा यहाँ से, तो thirty five point five two is equal to zero point four four into molecular Weight of Y, atomic weight of Y. तो हमारा यहाँ से कितना आ जाएगा thirty five point five two upon zero point four four four. तो एटॉमिक वेट ऑफ वाई, तो एटॉमिक वेट ऑफ वाई कितना हो जाएगा, जब इसको सॉल्व करोगे तो आएगा एट्टी ग्राम। तो एटॉमिक वेट ऑफ वाई कितना हो गया एट्टी ग्राम। ठीक है, अब हम ऑप्शन अब चेंज करते हैं, हमारा कितना दे रखा है, इट मैच करता है कि नहीं, ये हमारा मिल गया, तो हमारा ये हो गया एट्टी ग्राम।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।